हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे KCA T20 Pink Challenge, जो कि मैच होने वाला है टीम अंबर और टीम पर्ल के बीच में, और ग्राउंड रहेगा सनातन धर्म कॉलेज ग्राउंड अल्लाह पूजा, और मैच सुबह में 9 बजे से स्टार्ट होगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो यार सेम यार बॉलिंग पिच रहती है, स्पिनर को काफ़ी बहुत हेल्प करती है, बैट्समैन को काफ़ी मशक्कत होती है यहाँ पर स्कोर बनाने में। एवरेज स्कोर माने तो 100 से 120 का स्कोर माना जा सकता है। यार दो बार ही अभी इस मैदान पर 120 से प्लस स्कोर हुआ है। चेजिंग की अभी तक बात करें तो यार 10 मैच यहाँ पर खेली गई है, जिसमें से 5 पहली बैटिंग करने वाले ने जीती है, तो जहाँ पर 5 मैच दूसरी बैटिंग करने वाले ने जीती है, तो आप 50-50 परफॉर्मेंस मान सकते हो। तो चलिए अभी दोनों ही टीम के प्लेयर्स पर एक बार नजर डाल लेते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा telegram channel नहीं ज्वाइन किया तो यार telegram channel ज्वाइन करना बनता है। telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच की हुई है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करती है तो आप सीधा जाइए टेलीग्राम में और सर्च कीजिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो एफ डी सी ट्वेंटी सेवन। तो चलिए दोनों ही टीम पे एक बार नज़र डाल लेते हैं। तो टीम अंबर की बात करें तो यार अभी तक 4 मैच खेली है, जहां पर 2 मैच में जीत हासिल हुई थी, तो जहां पर 2 मैच में वो हार कर आ रही है। पॉइंट टेबल की बात करें तो अभी ये फोर्थ पोजीशन पर है। तो जे जयालक्ष्मी की बात करें तो यार 4 मैच से खेल रही है, लेकिन अभी तक एक भी बार उनको बैटिंग करने का मौका नहीं मिला है। पिछली 3 मैचों में तो उन्होंने स्टंपिंग और रन आउट से पॉइंट्स दे दिए थे, लेकिन तो लास्ट मैच में उनको न स्टंपिंग का मौका मिला ना कैच पकड़ने का मौका मिला, तो कोई भी पॉइंट नहीं दे पाई थी। जी जिंसी की बात करें तो यार पिछली 4 मैचों की बात करें तो 55 बॉल में 59 रन का पारी खेली थी पहली मैच में, जहाँ पर दूसरी मैच की बात करें तो 29 गेंदों में 14 रन बनाए थे। तीसरी मैच की बात करें तो 65 बॉल में 69 रन बनाए थे, साथ में 4 ओवर की गेंदबाजी की थी, जहां पर एक विकेट भी हासिल किया था। चौथी मैच की बात करें तो यार धमाकेदार प्रदर्शन एक बार फिर दिखाया उन्होंने, 62 बॉल में उनचास रन की पारी खेली, साथ में एक ओवर की गेंदबाजी की, लेकिन विकेट एक भी हासिल नहीं हुआ। एच यू भूमिका की बात करें तो यार जबरदस्त फॉर्म में चल रही है। पहली मैच में चौपन बॉल की बॉल का सामना करते हुए 42 रन किए थे, जहां पर दूसरी मैच में 17 गेंदों का सामना करते हुए 18 रन भी किए थे, साथ में एक ओवर की गेंदबाजी भी करवाई थी, लेकिन विकेट हासिल नहीं हुआ था। तीसरी मैच की बात करें तो उनचालीस गेंदों का सामना करते हुए 23 रन बनाए थे, साथ में एक ओवर की गेंदबाजी की थी, लेकिन वहां पर भी उनको एक भी विकेट नहीं मिला था। और चौथी मैच की बात करें तो 7 गेंदों का सामना करते हुए 5 रन का स्कोर बनाया था। एम अश्वती की बात करें तो 2 ओवर की गेंदबाजी की अभी तक, लेकिन एक भी विकेट हासिल नहीं हुई है। मोहन राखी की बात करें तो यार पहली 2 मैच खेली थी, जहां पर पहली मैच में 4 ओवर की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट हासिल की थी, जहां पर दूसरी मैच की बात करें तो 2 ओवर की गेंदबाजी की थी और एक विकेट भी हासिल किया था। एस सांड्रा की बात करें तो पहली मैच में 4 ओवर की गेंदबाजी करते हुए एक भी विकेट हासिल नहीं हुआ था, जहां पर दूसरी मैच की बात करें तो 3 गेंदों का सामना करते हुए 3 रन बनाए थे, साथ में 2 ओवर की गेंदबाजी भी की थी, जहां पर एक विकेट भी हासिल हुआ था। तीसरी मैच की बात करें तो यार 4 ओवर की गेंदबाजी पूरी की थी और एक विकेट भी हासिल किया था, लेकिन लास्ट मैच की लेकिन लास्ट मैच की बात करें तो 2 ओवर की गेंदबाजी की, लेकिन एक भी विकेट नहीं मिला। के के अपर्णा की बात करें तो यार पहली ही मैच में धमाकेदार प्रदर्शन दिखाया था, 4 ओवर की गेंदबाजी की थी, जहां पर तीन विकेट उनको मिल गई थी। दूसरी मैच की बात करें तो दो ओवर की गेंद गेंदबाजी की थी जहाँ पर एक भी विकेट नहीं मिला था। तीसरी मैच में भी उनको तीन ओवर की गेंदबाजी करते हुए एक भी विकेट हासिल नहीं हुआ था। तो पी सौरभ की बात करें तो यार पहली मैच में छह गेंदों का सामना करते हुए एक रन बनाए थे, साथ में तीन ओवर की गेंदबाजी की थी, लेकिन विकेट एक भी हासिल नहीं हुआ था। और दूसरी मैच की बात करें तो चौदह चौदह बॉल में बारह रन का स्कोर किया था, साथ में चार ओवर की गेंदबाजी की थी, वहाँ पर एक विकेट भी हासिल हुआ था। और तीसरी मैच की बात करें तो यार एक ही गेंद खेला था जहाँ पर कोई रन नहीं बना पाई थी और साथ में चार ओवर की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट हासिल की थी। और लास्ट मैच की बात करें तो सत्रह गेंदों का सामना किया था जहाँ पर चौदह रन का स्कोर किया था और साथ में तीन ओवर की गेंदबाजी की थी जहां पर एक विकेट भी हासिल हुआ था। तो एस मलावाइका की बात करें तो यार तीन गेंदों का सामना करते हुए पहले दो रन बनाए, साथ में उनतीस गेंदों का सामना करते हुए इक्कीस रन बनाए। तीसरी मैच की बात करें तो आठ गेंदों का सामना किया और आठ रन बनाए थे। और चौथी मैच की बात करें तो तेरह गेंदों का सामना करते हुए बारह रन का स्कोर किया था। वी एस मृदुला की बात करें तो यार अच्छी खासी गेंदबाजी भी करवा लेती है, लेकिन विकेट कभी मिलता है कभी नहीं मिलता है, ऐसा हुआ है। सॉरी चार मैच में एक ही बार विकेट उनको मिला है। तो पहली मैच की बात करें तो दो गेंदों का सामना किया था जहां पर एक विकेट मिल, एक दो गेंदों का सामना किया था जहां पर एक रन बना था और तीन ओवर की गेंदबाजी कर, की थी, लेकिन एक भी विकेट हासिल नहीं हुई थी। जहां पर दूसरी मैच की बात करें तो 19 गेंदों का सामना करते हुए 21 रन का अच्छा स्कोर बना लिया था, जहां पर दो ओवर की गेंदबाजी भी करवाई थी, लेकिन विकेट एक भी नहीं मिली थी। और तीसरी मैच की बात करें तो तीन ओवर की तीन गेंदें तो खेली थी उन्होंने, दो रन का स्कोर भी किया था, साथ में चार ओवर की गेंदबाजी की थी और यहाँ पर उनको एक विकेट मिल गया था। लास्ट मैच की बात करें तो यार अठारह गेंदों का सामना करते हुए बाईस रन बनाए थे, अच्छा खासा स्कोर किया था, साथ में दो ओवर की गेंदबाजी की थी, लेकिन विकेट एक भी नहीं मिला था। जे जिशा की बात करें तो पहली मैच में दो ओवर की गेंदबाजी की थी जहाँ पर एक विकेट मिला था और दूसरी मैच में उनको मौका मिला तो नौ गेंदों का सामना किया और दो विकेट दो रन बनाए और साथ में दो ओवर की गेंदबाजी की, साथ में कोई भी विकेट नहीं मिला। सरस्वती उन्नी अमित की बात करें तो यार दोनों ही मैच में पाँच पाँच रन का स्कोर किया है, दोनों ही मैच में चार चार ओवर चार चार गेंदें खेलने मिली है। और एस गायत्री की बात करें तो पहली मैच में उनको मौका मिला जहां पर तीन ओवर की गेंदबाजी की और एक भी विकेट हासिल नहीं हुआ, जहां पर लास्ट मैच में उनको एक ओवर गेंद गेंदबाजी करने का मौका मिला था और वहां पर भी एक भी विकेट नहीं मिला था। आइए अभी टीम पल पर एक बार नजर डाल देते हैं तो चार मैच खेली है जहां पर दो में जीत हासिल हुई तो जहां पर दो मैच वो हार के आई है। पॉइंट टेबल की बात करें तो यार तीसरे नंबर पर है अभी। और जी मारिया जी मारिया की बात करें तो लास्ट मैच खेली थी जहां पर तेईस गेंदों का सामना करते हुए बारह रन का स्कोर किया था। सी अश्वती की बात करें तो पहली मैच में बत्तीस गेंदों का सामना करते हुए पच्चीस रन किए थे, जब दूसरी मैच की बात करें तो इक्कीस गेंदों का सामना करते हुए पंद्रह रन किए थे। तीसरी मैच की बात करें तो तेईस गेंदों का सामना किया था, ग्यारह रन का स्कोर किया था। लास्ट मैच में आठ गेंदें खेली थी और अच्छा खासा स्कोर करते हुए पंद्रह रन बनाए थे। जे जिष्णा की बात करें तो यार पैंतीस गेंदों का सामना किया था, पहले मैच में उन्नीस रन का स्कोर किया था, दूसरी मैच में छह गेंदों का सामना करते हुए छह रन का स्कोर किया था। लास्ट मैच की बात करें तो दस गेंदों का सामना करते हुए नौ रन का स्कोर किया था।
जी दिव्या की बात करें तो यार सत्रह गेंदों का सामना करते हुए बारह रन बनाए थे। दूसरी मैच की बात करें तो पचास गेंदों का सामना करते हुए उनतीस रन बनाए। तीसरी मैच की बात करें तो तीस गेंदों का सामना किया, तेईस रन बनाए। साथ में चौथी मैच की बात करें तो बारह गेंदों का सामना करते हुए पंद्रह रन का स्कोर किया था। तो एक अच्छा खासा प्रदर्शन दे रही है, अपने हिसाब से वो अच्छा खासा प्रदर्शन दे रही है। ये पोन्नू कुट्टन की बात करें तो यार प्लेयर्स बहुत ही अच्छी थी, उनको मौका भी मिला दूसरे, तीसरा या चौथा नंबर पर खेलने का, लेकिन कुछ भी नहीं कर पाए। तो पहले मैच में उनको मौका मिला था, तीन गेंदों का सामना किया और चार ही रन बना पाई। दूसरी मैच की बात करें तो नौ गेंदों का सामना किया और सत्रह रन का स्कोर किया। तीसरी मैच की बात करें तो सत्रह गेंदों का सामना करते हुए बारह रन का स्कोर किया था। जी गायत्री देवी की बात करें तो यार बीस गेंदों का सामना किया और तेरह रन का स्कोर किया हुआ है अभी तक। एस अथीरा की बात करें तो सात गेंदों का सामना किया, जहाँ पर आठ रन बनाए हैं। अनिल कुमार अनुश्री की बात करें तो यार पहली मैच की बात करें, चार ओवर की गेंदबाजी की तीन विकेट हासिल की थी, तीन गेंदें खेलने को मिली थी जहां पर एक रन बनाया था। वहीं पर दूसरी मैच की बात करें तो एक ही गेंद खेलने को मिली थी जहां पर कोई भी रन नहीं बना था। साथ में तीन ओवर की गेंदबाजी भी की थी, लेकिन एक भी विकेट भी नहीं मिला था। तीसरी मैच की बात करें तो बारह गेंदों का सामना किया और साथ में नौ रन बनाए और साथ में चार ओवर की गेंदबाजी भी की और एक अच्छे खासे विकेट भी हासिल किया था। लास्ट मैच की बात करें तो छः गेंदों का सामना करते हुए छः रन बनाए थे, साथ में तीन ओवर की गेंदबाजी भी की थी और जहां पर एक विकेट लेके आई थी। जे कीर्ति की बात करें तो यार धमाकेदार प्रदर्शन दे रही है, अच्छे खासा प्रदर्शन दे रही है। टीम इंडिया में टीम ए टीम की तरफ से खेली हुई प्लेयर्स है और काफ़ी अच्छा धमाकेदार प्रदर्शन दे रही है। पहली मैच की बात करें तो नौ गेंदों का सामना किया था, सिर्फ दो ही रन बनाए थे, साथ में चार ओवर की गेंदबाजी की थी और एक विकेट भी हासिल किया था। दूसरी मैच की बात करें तो दस गेंदों का सामना किया था, चार रन बनाए थे, साथ में चार ओवर की गेंदबाजी करते हुए दो विकेट भी हासिल की थी। तीसरी मैच की बात करें तो उनकी बैटिंग नहीं आई थी और साथ में चार ओवर की गेंदबाजी की थी जहां पर दो विकेट भी हासिल किया था। लास्ट मैच की बात करें तो यार वो मैच उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, पंद्रह गेंदों का सामना किया और ग्यारह रन बनाए थे, साथ में चार ओवर की गेंदबाजी की थी और तीन विकेट भी हासिल किए। लेकिन मजे की बात यह है कि ये तीनों विकेट लास्ट ओवर में लिया था उन्होंने, जब सामने वाली टीम को ज़रूरत थी छः गेंदों में पंद्रह रन बनाने की, तब ये ओवर लेके आई थी और तीन ओवर लेके तीन विकेट लेके अपनी टीम को जीत हासिल करवाई थी। सबीन मरियम केजिया की बात करें तो टीम लगातार उनको मौका दे रही है, कभी चौथे नंबर पर, कभी तीसरे नंबर पर, और आज ओपनिंग करवाई थी, लेकिन किसी भी पोजीशन पर वो अभी तक सफल नहीं हो पा रहे। तो पहली मैच की बात करें तो सात गेंदों का सामना किया था, चार रन का स्कोर किया था। दूसरी मैच की बात करें तो पंद्रह गेंदों का सामना किया था, जहां पर सात रन बनाए थे। तीसरी मैच की बात करें तो यार बीस गेंदों का सामना करके सिर्फ तीन रन बना के आउट हो गई थी। एल निथिया की बात करें तो यार पहली मैच में तीन गेंदों का सामना किया था, जहां पर एक रन बनाया था। दूसरी मैच की बात करें तो तीन गेंदों का सामना किया था, वहां पर भी तीन रन बनाए थे और साथ में चार ओवर की गेंदबाजी करते हुए तीन विकेट भी हासिल किया था। और तीसरी मैच की बात करें तो अठारह अठारह गेंदों का सामना किया था, जहां पर अठारह रन का स्कोर किया था। चौथी चार ओवर की गेंदबाजी की थी और एक विकेट भी हासिल हुआ था उनको। सत्रह रन बनाए थे लास्ट लास्ट मैच में 21 गेंदों का सामना करते हुए, साथ में चार ओवर की गेंदबाजी भी की थी, लेकिन विकेट एक भी नहीं मिला। तो यार देख सकते हो देख सकते हो आपके पिछली तीनों मैचों में तो चार ओवर पूरी करवा रही है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। एस अलीना की बात करें तो पहली मैच में दो ओवर की गेंदबाजी की थी, विकेट एक भी नहीं मिला था। जहाँ पर दूसरी मैच की बात करें तो दो गेंदों का सामना करते हुए एक रन बनाए थे, साथ में दो ओवर की गेंदबाजी भी की थी और एक विकेट भी हासिल हुआ था। तीसरी मैच की बात करें तो यार चार ओवर की गेंदबाजी करते हुए कोई भी रन नहीं बनाया था। एच श्री कृष्णन की बात करें तो यार नौ गेंदों का सामना करते हुए एक रन बनाया था और एक एक ओवर की गेंदबाजी करते हुए एक भी विकेट हासिल नहीं हुई थी। पी भद्रा की बात करें तो यार छः मैच खेली है, कोई रन भी नहीं मिला, कोई विकेट भी नहीं मिला और उनको मौका भी नहीं मिला। अनुराजन की बात करें तो यार पहली मैच में दो ओवर की गेंदबाजी की थी, एक भी विकेट नहीं मिला था। दूसरी मैच की बात करें तो चार ओवर की गेंदबाजी की थी, जहां पर एक विकेट मिला था। और तीसरी मैच की बात करें तो यार दो ओवर की गेंदबाजी भी की थी, लेकिन कोई भी विकेट नहीं मिला था। सृष्टि थी प्रदीप कुमार की बात करें तो यार पहली मैच में तीन ओवर की गेंदबाजी की थी, जहां पर एक भी विकेट नहीं मिला था। दूसरी मैच में भी तीन ओवर की गेंदबाजी की थी, जहां पर एक भी विकेट नहीं मिला था। और तीसरी मैच की बात करें तो यार चार और गेंदें खेलने को मिली थी, जहां पर एक रन बनाया था, साथ में चार ओवर की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट भी हासिल हुआ था। और साथ में चार गेंदें खेलने को मिली थी लास्ट ओवर में, जहां पर दो रन बनाए थे। तो टीम अंबर और टीम पल की पहली मैच की बात करें तो यार सबसे पहली मैच खेली गई थी टीम अंबर और टीम पल के बीच में। तभी अंबर ने टीम पल को 19 रन से हराया था और जहां पर टॉप परफॉर्मेंस रही थी एच यू भूमिका ने बयालीस रन बनाए थे चौपन गेंदों में और जे जिंसी ने 59 रन का स्कोर किया था पचपन बॉल में। अनुश्री अनिल कुमार ने तीन विकेट हासिल किए थे चार ओवर डाल के और के के अपर्णा ने भी चार ओवर डाल के तीन विकेट हासिल किए थे। जहाँ पर सी अथवते की बात करें तो बत्तीस गेंदों में पच्चीस रन का स्कोर किया था। तो यहाँ पर आपके लिए के अपर्णा और अनुश्री अनिल कुमार, तो ये सारी इंपॉर्टेंट रहने वाली क्योंकि पहली मैच में अच्छा खासा एक दूसरे के सामने प्रदर्शन दिया हुआ है। टॉप पिक्स की बात करें तो हमारे हमारे लिए इस मैच में जे कीर्ति इंपॉर्टेंट रहने वाली है, साथ में L Nitya, G Jinsi, H U Bhumika, Anil Kumar, Anushree और आप यहाँ पर ऐड करना चाहें तो के के अपर्णा को भी ऐड कर सकते हो क्योंकि वो पहली मैच में उनके सामने तीन विकेट ले गई थी चार ओवर की गेंदबाजी करते हुए। कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप की बात करें तो आपके लिए जे कीर्ति और जे जिंसी सबसे बेहतर चॉइस होने वाली है। बाकी आप चाहे तो स्टेटस के हिसाब से आप किसी को भी बना सकते हो। तो चलिए अभी ड्रीम इलेवन की टीम पर एक बार नज़र डाल लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि विकेट कीपिंग सेक्शन में से मेर, मेरी टीम में रहने वाली है अश्वती बाबू, जो कि अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रही है। आप चाहे तो जया लक्ष्मी को ले सकते हो, यार बैटिंग तो आती है नहीं, लेकिन कैचिंग से या स्टंपिंग से पॉइंट दे सकती है। तो wicket keeping wicket keeping section में हमारे लिए ए बाबू से अच्छा कोई ऑप्शन नहीं है। और बैटिंग सेक्शन की बात करें तो जी जिंसी, एच यू भूमिका, जी दिव्या हमारी टीम में रहने वाली है।
और कोई मुझे अच्छा ऑप्शन नहीं दिख रहा है यहाँ पर। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर मैंने के के अपर्णा को लिया है क्योंकि उन्होंने पहली मैच में टीम पल के सामने तीन विकेट हासिल किए थे, तो शायद इस मैच में भी अच्छा खासा डोमिनेट कर सकती है। साथ में मेरी टीम में रहने वाली पी सौरभ्य और साथ में टी सृष्टि कुमार, प्रदीप कुमार को लिया है कि अच्छा खासा प्रदर्शन दे रही है वो। और लास्ट में मैंने ऑलराउंडर सेक्शन में से लास्ट में मेरी पिक रहेगी ए कुमार अनुश्री, क्योंकि उन्होंने भी लास्ट अंबर के सामने तीन विकेट हासिल किया था, तो ये भी हमारे लिए अच्छा खासा कुछ कर सकती है। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ से मेरे साथ जाएगी जे कीर्ति और इसके साथ मैंने लिया यहाँ पर एल नित्या और वी एस मृदुला को। आप चाहें तो यहाँ पर सबू मलावेका को भी चांस दे सकते हो और एस मरियम किजवी को भी दे सकते हो, यार ओपनिंग करवाती है। जैसे जैसे मैच बढ़ रही है ऐसे ऐसे ऊपर ऊपर आ रहे हैं, कभी पाँचवें नंबर पर कभी तीसरे नंबर पर, और आज की मैच में उन, लास्ट मैच में उन्होंने ओपनिंग भी की थी। आप चाहे तो उनको मौका दे सकते हो अपने रिस्क पर, लेकिन अभी मैं उसको अभी नित्या को लेके जाऊँगा और साथ में आप तो आप देख सकते हो कि कुछ इस तरह से मेरी टीम रहने वाली है। मैंने कैप्टनशिप दी है यहाँ पर जे कीर्ति को और वाइस कैप्टनशिप के के अपर्णा को दिए। आप चाहे तो जी जिंसी को दे सकते हो, ए कुमार अनुश्री को दे सकते हो। याद रहे मेरी डेमो टीम है और इसमें कई चारे सारे चेंजेस हो सकते हैं। तो फाइनल टीम के लिए आपको सिंपली telegram channel ज्वाइन कर लेना है। telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक लिंक अटैच की हुई है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करती है तो आप सीधे जाइए टेलीग्राम में और सर्च कर दीजिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो एफ डी सी ट्वेंटी सेवन, आपको सीधा टॉप पे हमारी चैनल मिल जाएगी। तो यार वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक शेयर जरूर कर दे और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें, क्योंकि आगे आने वाली अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।